हेलो, है फैंस, जो आज का हमार प्रोग्राम है, वो प्रोग्राम है, यह जो आप देख रहे हैं, टू कंपनेंट्स आप देख रहे हैं, इसके अंदर यह जो आप देख रहे हैं, यह एक फोटो डायोड और यह एक आयार रिसीवर हैं, एक्चुली दोनों ही आयार रिसीवर ह एसे component को हम बोलते हैं infrared edition receiver ठीक है तो अभी इसके अंदर जो man difference है वो हम देखने वाले हैं तो यह जो आप देख रहे हैं यह actually एक photo diode जिसे हम IR receiver भी बोलते हैं ठीक है तेकिन photo diode के अंदर two terminals होते हैं positive नेगिटिव actually यह work क्या करता है जैसे ही इसके उपर light पढ़ती है infrared radiation light पढ़ती है तो यह light energy को electrical energy में convert करता है जैसे ही light यहाँ पढ़ती है तो light पढ़ने पर यह यहाँ पर electrical current दे देता है ठीक है positive और negative यह दे देता है और यह जो आप देख रहे हैं इसके अंदर आप देख रहे हैं IR receiver इसके अंदर आप देख रहे हैं 1,2,3 ठीक है 3 टर्मिनल आप देख रहे हैं यह जो टर्मिनल फर्स्ट आप देख रहे हैं यह इसका आउटपूट होता है जो की ओपेशन के बाद आउटपूट देता है और यह आप देख रहे हैं इसके अंदर नेगिटिव है ठीक है और य जो आप तेखें, इन्फरेडियेशन, जो फोटो डायोड है, यह एक्चुली जो एनलोग सिगनल्स होते हैं, जो टाइम के साथ चेंजिंग में आते हैं, ठीक है, ऐसे सिगनल को हम बोलते हैं, एनलोग सिगनल, तो उसे रिसीव कर सकता है, और आउटपुट दे सकता है, ठीक और यह जो आप देखें, इसके अंदर ऐसा नहीं है, यह actually एक digital signal ले सकता है, digital के बाद operation perform करेगा, then output digitally हमें दे सकता है, analog output यह नहीं दे सकता है, ठीके, analog मतलब time के साथ जो change होते हैं, ठीके, और digital जो time के साथ, कुछ ही time moments के अंदर change होते हैं, 0 यह 1 होता है, ठीके, तो यह 0 1 को receive करता है, then उसके बाद, अपना एक लेकटिकल सिगनल हमें दे देता है, output हमें दे देता है, आप इसे active component भी बोल सकते हैं, चूँकि active component होते हैं, उसे जो operate करने के लिए external power supply की अबसकता होते हैं, तो इसे भी चलाने के लिए external power supply की अबसकता होती है, इसके लिए कोई भी सकता है external power supply की नहीं है इसे आप passive component बोल सकते हैं और जो इसका जो IR receiver आप देख रहे हैं इसके अंदर जो है यह actually इसकी जो distance है वो 5 से 6 meter तक की हो सकते है 5 से 6 meter तक की distance को receive कर सकता है मतलब infrared radiation को receive कर सकता है 5 से 6 meter तक की ठीक है और यह जो आप देख रहे हैं इसके अंदर actually ऐसा नहीं है यह 1 meter तक यह फिर 1 meter से कम तक यह receive करता है इसके अंदर accuracy नहीं होती लेकिन इसके अंदर accuracy होती है आपका जो TV जो घर पर TV है यह फिर buffer वगेरा जो आप remote से control कर सकते हैं ऐसी equipment सभी remote से control कर सकते है ठीक है उसके अंदर यह सायद आपने देखा होगा इसे हम IR receiver बोलते हैं तो यह बहुत ही important role play करता है electronics के अंदर तो circuit हमने त्यार किया है आपको इसका clear हो जाएगा कि यह वर कैसे करते हैं अभी देखें फर्स्ट जो है यह फर्स्ट टर्मिनल आप देख अभी इसके अंदर भी two terminals है तो इसके अंदर भी एक circuit हमने बनाया है actually यहाँ पर आपको यह series में लगाना होगा ठीक है तो series में इसे लगा देते हैं then इसके बाद देखते हैं कैसे work करता है अभी इसके लिए power supply हम एक power supply के लिए use करने वाले तो इसका positive negative same कर देते हैं ठीक है अभी देखें यह positive negative connect हो चुके और यह power supply यहाँ से attach करते हैं ठीक है power supply attach कर दिया अभी देखते हैं यह जो remote आप देखे हैं इसकी remote working देखते हैं ठीक है तो अभी देखें यह हम जैसे button push करते हैं देखें button push करते तो जो infrarediation वो कम receive करता है लेकिन यह देखें accurate receive करता है यह बह हम आपको distance से दिखा सके लेकिन सायद आपको इसके जो difference है, main difference आपको clear हो ठीक है तो लेकिन इसके अंदर हम analog signal में generate करा सकते हैं इसके अंदर digitally signal जनरेट करा सकते है, coding जनरेट करा सकते हैं ठीक है, तो particular button है particular button का particular एक coding होगी तो आप देख रहे हैं यह कहीं से भी receive कर रहा है ठीक है देखिए वो work करना बंद करता है लेकिन देखिए वो फिर भी work करता है Thank you for watching Please subscribe